दोस्तो वीवो की Y-series का एक और नया फोन वीवो Y20A इंडिया में लाँच हो चुका है प्राइस रखा गया है 11,400 लिन्यानो रुपए जहां पर आपको मिलेगा 3G RAM के साथ में 64GB स्टोरेज तो आज के इस वीडियो में अन्बोक्सिंग करेंगे इसी वीवो Y20A का देखते हैं कि कैसा है ये फोन, क्या फीडियो सम्कों यहां पर देखने को मिल जाते हैं और लास्ट में बात करेंगे कि क्या आपको ये फोन खरीदना चाहिए इस प्राइज में या फिन नहीं लेकिन दोस्तों वीडियो स्टाट करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस कि इस वीडियो को पूरा देखेगा और लास्ट में कमेंट कीजेगा कि क्या इस प्राइज में इस फोन को लेना चाहिए या फिन नहीं क्योंकि मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि काफी सा लोग आपके कमेंट पर के ही डिसाइड करते हैं कि उन्हें ये फोन लेना है या पर नहीं तो कमेंट कर देजेगा चले स्टाट करते हैं इस फोन की अन्बॉक्सिंग के साथ तो दोस्तों बॉक्स ओपन करते ही हमें यहां पर देखने मिलता है एक एंवलव जहां पर दिया गया है ट्रांस्परेंट बैक कवर कुछ डॉक्यमेटेशन और एक ये समेजेक्टर टूल और इसके बाद है ये डिवाइस जो की हमारे पास अवेलेबल है ब्लू किलर में चले इसको रखते हैं साइड में और देखते हैं बॉक्स के कुछ और कॉंटेंट और इसके बाद है एक चार्जर जो की नॉर्मल चार्जर है मींज 5W और 2M के और पूर्ट इटिंग के साथ में और लास्ट में दोस्तों आता है एक डाटर के बल जो की है माइक्रो यूएसबी बोट में 2021 हो गया है अब तो टाइप सी पोर्ट दे दीजिए फाइनल दोस्तों अब हमारे आत में हैं Vivo Y20A बात करते हैं सबसे पहले डिजाइन की तो Vivo के फोंस हम जानते हैं कि डिजाइन में काफी अच्छे होते हैं चाहिए फिर बजट फोंस ही क्यों ना हो और ऐसा ही कुछ आपको यहां पर भी दिखने को मिलेगा जी हां फों का डिजाइन नो डाउट अच्छा है हाला कि आपको यह ग्लास फिनिश के साथ में देखने को मिलेगा लेकिन हमेशा की तरह यह पॉली कार्मेंट बॉडी से बना है लेकिन देखने में यह काफी ज़दा अट्रिक्टिव होते हैं अभी भी आप देख सकते हैं जैसे ही आप लाइट रफ्लेक्शन करेंगे तो कुछ इस टैप का आपको कलर शेट दिखने हो लेगा तो डिजाइन तो नो डाउट अच्छा है कैमरा जो शेप है वो भी मैं कह सकता हूँ कि अच्छा है और यहाँ पर आपको rear fingerprint sensor ना होकर side mount and fingerprint sensor देखने को मलता है front side में यहाँ पर आपको एक quarter drop nose split देखने को मिलने वाला है और अगर मैं बात करता हूँ screen size की तो वो 6.5 inches का है चलिए जल्दी से phone को setup करते हैं उससे पहले एक physical overview दिलते हैं तो side में आप देख सकते हैं side mount and fingerprint sensor यहाँ पर volume up down की उपर की तरप करते हैं तो बिल्कुल plane रखा गया है side में करते हैं left side तो यहाँ पर आपको एक sim tray देखने हो लेगा जहाँ पर आप दो sim card के साथ में memory card लगा पाएंगे और अगर मैं बात करता हूँ bottom side की तो यहाँ पर charging port, micro USB, primary mic, 3.5 jack और यहाँ पर मैं देखने हो मिलता है speaker grill और back side की बात करते हैं तो triple ear के ema setup जहाँ पर 13 megapixel का primary sensor और front side में देखने हो मिलता है 1 quarter drop nose play तो चलिए अब मैं जल्दी से setup कर लेता हूँ इस device को और फिर बात करते हैं detail में Vivo Y20A की तो दोस्तो फोन हो चुका है complete setup और हम आ गये हैं Vivo Y20A के home screen पे तो जैसे ही phone को on किया यहाँ पर पता लग गया कि यह phone में काम कर रहा है Funtouch OS 11 के साथ में जी हाँ जो updated UI आपको देखने हो मिलता है Funtouch का और यह based है Android 11 पे तो कम से कम यह अच्छी बात है कि latest UI के साथ में आपको Vivo का budget phone देखने को मिल रहा है अगर मैं बात करता हूँ display की तो 6.51 इंचेस का screen size है लेकिन इस बात भी 720 pixels के display के साथ में ही आपको यह देखने को मिलेगा जी हाँ HD plus resolution के साथ मैं आपको यह देखने को मिल रहा है Vivo की गंदी आदत है कि budget phones में आपको HD plus display देता है तो यहाँ पर भी यह बग करार है हाला कि colors वकेरा में में कोई भी issues देखने को नहीं मिलते आप वीडियो में देख सकते हैं अच्छे colors हैं डिस्पले आपको अच्छा देखने को मिलेगा color contrast भी आपको अच्छा देखने को मिलेगा और viewing angles भी मैं कह सकता हूँ कि no doubt अच्छे है लेकिन कम से कम full SD plus display होना चाहिए 10,000 पर से उपा की phone में वीडियो अपने budget phones में चाहिए फिर वो 12,13,14,000 रुपे का ही क्यों नहों वहां पर आपको HD plus display देता है तो यह कम से कम change होना चाहिए यहां पर हमें full SD plus display देखने को मिलना चाहिए था क्योंकि जब भी आप heavy gaming करते हैं या फिर full SD content देखना चाहते हैं तो वो यहां पर available नहीं होगा security के बात करते हैं तो side mount and fingerprint sensor आपको देखने को मिल जाता है लेकिन जब मैं से test कर रहा था तो यह मुझे थोड़ा सा slow देखने को मिला especially अगर मैं Vivo की phones की बात करता हूँ तो वो काफि ज़दा fast होते हैं fingerprint sensor लेकिन ये phone थोड़ा सा slow है और कई बार तो ये काम में नहीं करता जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर तो ये थोड़ा सा slow है दूसरे phones के comparison में जिहां Vivo की ही phones के comparison में यहां पर fingerprint sensor मुझे थोड़ा सा slow देखने हो मिला फेस unlock की बात कर लिते हैं वो भी my register कर चुका हूँ ये ठीक है जिहां ये fingerprint sensor से भी जाता fast है तो face unlock में कोई भी issues नहीं है लेकिन fingerprint sensor आप देख सकते हैं ये मुझे slow देखने को मिल रहा है और दोस्तों अब बात आती है camera की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेक्रो सेंसर और 13 मिगापिक्सल का primary sensor front camera की बात करते हैं तो 8 मिगापिक्सल का selfie camera चले कुछ images को capture करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ camera samples जो की लिए गए हैं इस phone के rear और front camera से और यहाँ पर हमने indoor और outdoor दोनों के ही shots को include किया है और यह images जो आप देख रहे हैं वो यह गए हैं और दोस्तों इन images को देखने के बाद एक बाद समझ में आती है कि यहाँ पर जब light condition बहुत अच्छी होती है जैसे कि outdoor shots आप यहाँ पर देख सकते हैं light proper आपको देखने को नहीं मिलती है images में तो बहुत अच्छा camera नहीं मिला मतलब एक average सा camera setup मुझे देखने को मिल रहा है अभी तक portrait mode भी बहुत जड़ा कमाल का नहीं था और अगर मैं बात करता हूँ दोस्तो front camera की तो इसकी कुछ images आप यहाँ पर देख सकते हैं लेकिन दोस्तो इस phone में मैं जिस चीज की तारीप कर सकता हूँ वो है इसका battery क्योंगि यहाँ पर आपको मिलता है 5.0 mAh का battery और हम जानते हैं कि काफी अच्छा battery backup आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाला है लेकिन यहाँ पर भी disadvantage यह है कि इस phone में आपको fast charging का support देखने को नहीं मिलता है तो phone काफी ज़्यादा slow charge होगा मतलब 3 गंटे लग सकते हैं इस phone को full charge करने में in fact यहाँ पर आपको type C port भी देखने को नहीं मिल रहा है यहाँ पर भी micro USB charging port ही दिया गया है और last में दोस्तों बात करते हैं इस phone के performance की तो वो भी बहुत अच्छा देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि यहाँ पर दिया गया है snapdragon 439 chipset जो कि 10,000 रुप से नीचे के phone में तो expect किया जा सकता है लेकिन 11,500 रुप के phone में मुझे लगता है कि बहुत अच्छा अच्छा नहीं कर सकते है और हाँ अगर मैं बात करता हूँ RAM और storage variant की तो यहाँ पर आपको 3GB RAM के साथ में 64GB storage देखने को मिल जाता है तो कुम लाकर दोस्तों यह था Vivo का Y20A जो कि आपको मिलता है 11,499 रुप की price में तो इन features के साथ से क्या इस price में Vivo के Y20A को लेना चाहिए वो आप में इचे comment section में ज़रू बताएगा तो बस दोस्तों यही था आज के इस वीडियो में मुझे उमीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत बुलिएगा अगर आप चाहते हैं ऐसे ही और वीडियो देखना चैनल को जो subscribe कर लिजेगा हम आपसे मिलते हैं अगला ऐसे ही किसी वीडियो में तब तक के लिए आपके दिन शुब रहें और आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत दन्यवाद